अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ 10 मिनट ब्रेकफास्ट की रेसिपी, जिसे बनाना बेहद आसान है और ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं pancakes. आज मैं आप लोगों को सिखाने जा रही हूँ red velvet pancakes और इसको आप बना के अपनी फैमिली को सरप्राइज़ दे सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के लिए भी बना सकते हैं, जो कि बहुत जल्दी भी बन के तैयार हो जाते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होगा मैदा। मैदा मैंने लिया है एक कप के बराबर और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी आइसिंग शुगर हाफ़ कप। आप लोग चाहें तो पिसी हुई चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। कोको पाउडर ऐड कर देंगे इसमें वन टीस्पून के बराबर। बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी बेकिंग सोडा हाफ़ टी स्पून और इन तमाम चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो बस सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम सबसे पहले मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम इसके अंदर लिक्विड इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे दूध आधा कप के बराबर। फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी एक अदद अंडा। बटर इसके अंदर ऐड करेंगे हम वन फोर्थ कप के बराबर, जो कि मैंने मेल्ट किया हुआ है। आप लोग चाहें तो ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। वनीला एसेंस ऐड करेंगे इसके अंदर one teaspoon. Red food colour add करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून के बराबर और इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये थोड़ा सा थिक बैटर होगा क्योंकि मुझे फ्लफ़ी pancakes बनाने हैं। अगर आप लोगों को थिन बनाने हो तो आप इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए बैटर हमारा रेडी है। लास्ट में हम इसके अंदर ऐड करेंगे विनेगर वन टीस्पून के बराबर। विनेगर हमेशा लास्ट में ही ऐड करते हैं और उसको आपने जल्दी से मिक्स कर लेना है। तो बस ये हमारा बैटर रेडी है। इधर पैन ले लेंगे, इसको मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था और इसमें मैंने बटर को ब्रश कर लिया, बटर से ब्रश किया है हल्का सा बिल्कुल और इसके ऊपर हम बैटर ऐड कर देंगे थोड़ा सा। जितने बड़े आपको pancakes बनाने हैं उसके हिसाब से आप लोग ऐड कर सकते हैं, छोटे या बड़े। अब इसको हम पकने देंगे लो मीडियम फ्लेम पे तकरीबन एक मिनट के लिए। बिल्कुल बहुत हल्की आंच पे आपने इसको पकने के लिए छोड़ देना है और जब इसके ऊपर इस तरह से बबल्स आने लगेंगे और थोड़ा सा ये फूल जाएगा, उसके बाद आप इसको टर्न कर लीजिएगा इस तरह से। और दूसरी तरफ से भी हम इसको आधा मिनट तक ही कुक करेंगे। बस pancakes बनाते हुए आपने ध्यान ये रखना है, आपने लो मीडियम फ्लेम पे ही इसको कुक करना है।
तो सारे मैं इसी तरह से रेडी कर लूँगी। अब इसकी फ्रॉस्टिंग पे आ जाते हैं। तो इसकी फ्रॉस्टिंग के लिए हमें चाहिए व्हिपिंग क्रीम। इधर मैंने ली थी आधा कप व्हिपिंग क्रीम, उसको मैंने व्हिप्ड कर लिया था अच्छी तरीके से। ये देखिए कुछ इस तरह से हो जाएगी ये। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे दूध, ऐड करेंगे इसके अंदर हम फोर टेबल स्पून के बराबर। शुगर ऐड करेंगे इसके अंदर हम टू टेबल स्पून। फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी क्रीम चीज़ वन टेबल स्पून के बराबर। मैं बॉटल का यूज़ कर रही हूँ, आप लोग कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, टब वाला भी यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर। अब इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स होने के बाद ये अच्छी तरीके से स्मूथ हो जाएगी कुछ इस तरह से। अब इसके अंदर मैं वनीला एसेंस ऐड कर दूंगी हाफ़ टी स्पून के बराबर। इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो ये हमारी फ्रॉस्टिंग जो है वो रेडी हो जाएगी। अब इसको मैं पाइपिंग बैग में ऐड कर लूँगी। अब हम इन pancakes को असेंबल कर लेंगे। तो मैंने एक पैन केक ले लिया है, इसके ऊपर मैं ये फ्रॉस्टिंग लगा लूँगी। ना बहुत ज़्यादा लगाइएगा, ना ही बहुत ज़्यादा कम लगाएंगे इसके अंदर। फिर दूसरा रख देंगे इसके ऊपर और इसी तरह से मैं सारे pancakes एक एक के ऊपर एक रखती जाऊंगी और इसी तरह से थोड़ी सी फ्रॉस्टिंग लगाती जाऊंगी। आप लोग चाहें तो नाइफ़ की मदद से भी इसको लगा सकते हैं। सारे pancakes पे मैंने फ्रॉस्टिंग लगा दी थी। अब इसको डेकोरेट कर लेते हैं। तो टॉप वाली लेयर पे मैं इस तरह से ड्रिज़ल कर दूंगी और ये कुछ कैंडीज़ हैं मेरे पास, उससे मैं इसको डेकोरेट कर रही हूँ। आप लोग चाहें तो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसको डेकोरेट कर सकते हैं। स्ट्रॉबेरीज़ भी लगा सकते हैं, आजकल सीज़न में है, या फिर चेरीज़ भी इसके ऊपर लगा सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। और ऊपर से मैं हल्का सा इसको डस्ट कर दूँगी आइसिंग शुगर के साथ इस तरह से, ताकि ये और प्रेजेंटेबल लगे। तो इस तरह से बनाइएगा अपनी फैमिली के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए, और उनको आप लोग सरप्राइज़ दे सकते हैं। मॉर्निंग में बनाइए उनके लिए, उनको भी बहुत अच्छा लगेगा और आपको भी बहुत अच्छा लगेगा ये बना के। और ये बहुत मज़ेदार, बहुत फ्लफ़ी से pancakes बन के तैयार हुए थे। तो ये देखिए अंदर से इसका टेक्सचर। I hope आपको ये सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा, बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको ये रेसिपी। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।